अगर आप मेरे चैनल पर नया है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लिजे और बेल आइकन को प्रेस कर दिजिए जिससे कि मैं अपना कोई नया वीडियो अपना वीडियो बनाके अपलोड करो तो आप तक नोटिफिकेशन पहले मिल सके दोस्तों आप मेरे वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा आईए दोस्तों मैं आपसे बात करता हूँ सब्सक्राइब अपने वीडियो बना रहा हूँ तो आपको मैं उसका पार्ट थर्ड भाग लेके आया हूँ पार्ट थर्ड में मैं आपसे बात करूँगा कि अभी तक मैं पार्ट वन पार्ट टू में कुछ इसके वेसिक कांसेप्ट और कुश्चन को बाता चुका हूँ पार थर्ड में मैं आपसे बात करूँगा इसके कुछ और टफेस्ट फार्म के बारे में टफेस्ट टाइप के बारे में जो आप अच्छे से अगर पड़ लेंगे तो आपको इसाम में यह मान के चलिए कि आप 100% वो question solve करेंगे और वो पूरी तरीके से वेस्टाम है जी हाँ दोस्तों आप कम समय में अच्छे से अंसर भी दे पाएंगे और समय भी आपका कम लगेगा तो आईए मैं आपको सीधे सीधे अपने question पर लेके चलता हूँ दोस्तों question जैसा कि आप देख पा रहे होंगे type 10 मैं select किया हूँ type 10 आप इस तरीके से समझे आपको type 10 है या type question जो है 10 है question number 10 समझे या type 10 समझे दोस्तों आप सीधे सीधे देख पा रहे होंगे question में यह question लिखा एक नल किसी टंकी को 4 घंटे में भर सकता है लेकिन रिसाव के कारण टंकी को भरने में उसे 5 घंटे लग जाते हैं कहने का मतलब टंकी में किसी कारण बस रिसाव है या कहें टंकी में छेद है तो एक कुछ पानी रिस्ता चला जाता है तो उस वज़़े से 4 घंटे की बज़ाए 5 घंटे लग जाते है यदि टंकी पू तो इस तरीके से आपको यहां पर टाइम बताना है दोस्तों आईए मैं आपको सलूसन पर लेकर चलता हूं एकदम साथ में थर्ड में आपको यह मान के चलिए आपको अंसर यहां पर देने होंगे एक टंकी एक नल की बात किया किसी टंकी को चार घंटे में भरता है दूसरा से पांच गंटे में भरता है यदि पूरी टंकी भरी हो तो उसे हले साओ के कारण कितनी देर बाद ज्या कितनी समय में हो भार कर देगा यहां पे दोस्तों कह रहा है कि कितनी समय बाद भास को खाली करेगा सीड़े सीड़े आपको ध्यान देना है चितने टाइम यहां पे कि यह का doesn't know time tanky के भी दौरह की को अपने से हम मान लेते हैं टंकी फुर्ष्ट की बात है तो एक सेकंड की बात है बात है वह इस तरीके से दोस्तों आप इतने पार्ट को आप डेखिये यहां पर मैं बाथ किया हूँ ए चार मिनट में पांच भी पांच मिनिट में इस तरीके से यहां पर एक और इन दोनों की लोवेस्ट इफिसियंसी अगर बात करूं तो जो है आपको मिलेगी A और B की जो lowest efficiency होगी यहां से आप देख रहे होंगी A और B की जो lowest efficiency होगी 4 और 5 वो आपको मिलेगी 20 यहां दोस्तों आपको मिलेगी 20 इस 20 को आप जो है 4 से divide करेंगे तो 5 मिलेगा और 5 से divide करेंगे तो 4 मिलेगा तो इस तरीके से A जो है 5 efficiency रखेगा अब भी जो है चार इफिजियंसी रखेगा आप यहां से देख रहे होंगे यह मेरा यह कंसेप्ट है यह लगफख सभी क्वेशनों में फालो अप होता है यह कंसेप्ट आप को मान के चलिए टाइम एंड वर की क्वेशन आप करेंगे या नालाव टंकी के करेंगे समय और कार तो दोस्तों इसमें मैं आप से बात करने वाला हूं कि ऐ और भी जो है मिल के है यहां में मिल कर करें या फिर करें harrum के इस तरीके से ए और बी कि अगर मैं individual या कहें कि दोनों को एक साथ comparison करें तो वो एक साथ मिलके कितना पानी भरेगी A जो है पांच भरेगा B चार भरेगा दोनों देखो ये चार जो है भर रहा है लेकिन ये टंकी ये रिसाओ के करण भरने मिला कहने का मतलब उसमें leakage है तो उसके द्वारा कहें कहीं न कहीं पानी leak हो रहा है तो सीधे सीधे 20 के द्वारा जो है रिसाओ हो जा रहा है एक के द्वारा भरा जा रहा है तो positive मतलब भरता है negative आपका रिसाव होता है तो 5-4 आप करेंगे तो सीधे सीधे आपको 1 मिलेगा एक कहने का मतलब एक efficiency से उसको भरेंगे अब बात है रिसाव के करण खाली करने में लगा समय रिसाव के करण खाली कर देगा कितने समय में तो सीधे सीधे हमें total unit मिला है कितना 20 अब एक unit से ये खाली करेगा तो सीधे सीधे करने में या कहें कितने समय में खाली करेगा 20 बटा एक तो सीधे से 20 घंटे यहां घंटे में दे रखी यह अगर minute होता तो हम 20 minute कर देते तो इस तरीके से हम answer इसके answer को बता लिए दोस्तों next question आपको है अपके लिए टाइप 11 समझे या question number 11 एक नल एक टंकी को 12 मिनट में भर सकता है दूसरा नल उससे 8 मिनट में खाली कर सकता है यदि टंकी पहले से ही 3-4 जी यहां दोस्तो 3-4 यहां पर कह रखा है तीन चौथाई तीन चौथाई भरी हो तो दोनों नलों को एक साथ को तो किपने पर कितने मिनट में खाली हो जाइए तो किसे 3-4 बाज़ फाले पहले से 3-4 भाग ठाग का भरा हुआ है और ऐ 12 मिनट में 8 तो आईए दोस्तों मैं इसके solution पे आपको बात करता हूं सिदे सिदे यहां से यह पार्ट को देखिए और समझना का क्रियास करिए यहां से क्य Responsi का मतलब साज है सिदे सिदे यह जो है बारा मिनिट में जो है आठ मिनट तो टोटल बारा और आठ के जोई लोईस डिक इंशन से बनती है लोईस टेन्स बंता है वह आप का होता है 24 अब अब 24 को हम 12 से डिवाइट करेंगे हमें 2 मिलेगा और 8 से डिवाइट करेंगे तो हमको 3 मिलेगा यहां से आप देख रहे होंगे जैसा कि B की Efficiency माइनस 3 आई और A की Efficiency प्लस दो यहां ऐसा है कि 2 यूनिट से भर रहा है तीन यूनिट से खाली कर रहा है लेकिन आपको लग रहा होगा कि भरा ही नहीं है तो खाली तो तीन यूनिट कर रहा है भर रहा है दो से लेकिन एक बात और कर रहा है तीन चौथाई पहले से भर रहा है तो कहने का मतलब टंकी कहीं न कहीं पहले से fulfill है ए क्वाई सल नहीं तो नहीं कर पाएगा कहां से दो भरेगा तिन खाली करेगा पासिभल ही नहीं है तो तीन चौधाई पहले से भर रखाए तो इस वज़ा से ये पासिबल है तो ऐसा ये question में पहले से लिख भी दिया है अब अगर मैं 24 का 34 करूं तो कितना मिलेगा 34 चरचंग 24 और 24 का ठारा तो कहने का मतलब 18 यूनिट यहाँ पे वाटर पहले से कंटेन हो रखा अब इसी अठारा को हमें खाली भी करवाना है यहाँ पे लिखा है टंकी का 34 भाग पहले से भरा हुआ है दोनों नल को एक साथ खोलने पर टंकी कितने मिनट में खाली हो जाएगी जी यहाँ दोस्तों यहाँ आपको एक एफिसेंसी दो मिली वी की तीन मिली दोनों को अगर हम एक साथ बात करें तो यहाँ दो माइनस आप तीन देख रहेंगे जो की एक कहने का मतलब । का मतलब रिशाव, टांकी हुखाइ्, यहां पर कंड़ीशन दे रखा था चिस चोवीस जो हमारा टोटल यूनिट हे, टांकी टोटल यूनिट कहने का मतलब कोई जोशाई चोवीस, यूनिट चल को ऺता है चोवीस Tahochat हैं कितना 24 यूनिट से जाड़ा पानी नहीं कर सकते तो यहां पर आप देखी सीधे सीधे डिवाइट कराएंगे आपको 24 का तिन चोथाई भरा हुआ है तो सीधे सीधे 18 यूनिट चल भरा है अब 18 यूनिट वाटर को खाली करने में लगा समय 18 बटे एक यहां से जो रिसाव हो इस उसाव के कारण 18 बटे एक वराबर 18 मिन यहां दोस्तों अप देख रहे हैं कि 18 मिनट आपको लगेगा आप अधार मिनट में कहें तो टंकी को क्या करंदेंगे खाली कर देंगे यहाँ पर आप को पूछा है कि खाली करने में कितना मिनट लागेगा तो खाली आप 18 मिनट में इसको कर देंगे टंगी को दोस्तों अगर आपको कोई प्राब्लम हो तो आप comment box में कर सकते हैं मेरे वीडियो पे नए है तो मेरे चैनल को संस्क्राइब कर लीजए और बिल आइकल को फ्रिस कर दीजय और वीडियो के मेरे乾़ लाइक करना न भूलिए दोस्तों आईए मैं आणट next question पे लेके चलता हूँ दोस्तों दूहस्ट कूềम क्या है निया का है जोस्तों वन बाई वन गने को मतले हैं एक बार चला तो दुसरा बंद दूसर चला तो तीसरा पहला बंद तो इस तरीके से वन वाई वन पहला एक-ईक मिनट के लिए खोला जाए और शुरुवात से करें तो टंकी को भरने में कितना समय लगेगा शुरुवात यहां दोस्तो ऐसे हो रही है और एक-एक मिनट बारी-बारी से यह खोले जा रहे है तो इस तरीके से आपको इस तरीके के question में यह ध्यान देना होगा कि सुरुवात जहां से होती हैं उसी को पकड़ते हैं और एक-एक मिनट बार दोनों को बंद कर दिया जा रहा है यहां वन वाई, वन एक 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 मिनट दोस्तो यहां ओर बी की अलग-अलग बात हुरही नग को रही है क्यां दोस्तों यहां से आप प्षफ नमेमरा जो पूरानी प्रोल्रमेंना उस साथ दोनों को हम लोग भूबश लुए निकालेंगे 20 42 आएगा अबिसको सिच से स्ट टिवाइड करेंगे six घुंबलेगा इस दिवाइड करेंगे six मिलेगा आप यहां से इस चीज को तो देख सकते हैं, तो यहां पर A की जो efficiency आई वो 7 मिली, B की जो आई वो 6 मिली, इस तरीके A और B की हमें efficiency मिल गई, यहां पर बात किया है, A जो है शुरुवात करता है, तो A शुरुवात किया है, A की efficiency यहां से हम अगर देखें, तो first minute में A चला, 7 efficiency से, second minute में B चला, 6 efficiency से, तो नों के अगर मैं slope बना दिया, एक slope बना दिया, कि second का जो लिखा हूँ में यह एक slope है, इन दोनों का first और second का अगर एक slope मैं बना दिया, और यहां पर इन दोनों को एक slope यह जूड़ जाएंगे, slope का मतलब यह एक slot बना लिया, कि दो, अब 2 minute में, यह कहें कि 2 का unit हो गया दो unit के minute में यह कितने काम करेंगे, दोनों साथ मिलके साथ चा 13, अब यह 13 unit भर देंगे 2 minute में, अब यह जो 2 minute का इनका slot बना है, अगर मुझे भरवाना कितना है, दोस्तों, यहां पर total unit हमें 42 जो है, टंकी को भरना है, तो इस टंकी का जो total unit है 42, अब हमने दोनों के एक slot मे बना लिया, यह 2 second के spell में जो है 13 unit जो है water को भर देते हैं, अब मैं बात करूँ, अगर मैं इस में 3 का multiply कर दूँ, तो 13, 49 मिलेगा दोस्तों, अब यह 49 unit भरेंगे, तो कितने minute में, 3 गुड़े, 2 तो 6 minute में यह 49 unit water को भर देंगे, दोस्तों, अभी मुझे भरवाना कितना है, 42, तो हमे 42 भरवाना है, जबकि हम 49 भर चुके हैं, तो सीधे सीधे हमें 6 कितना मिला, 49, यहां से आप देख रहे होंगे, 6 आपको मिलेगा, 6 42 माइनस 49, तो आपको 3 unit जो है 6 मिला यहां से, 3 unit 6 अभी आपको भरवाना है, आप 6 minute काम कर चुके हैं, कहने का मतलब दूसरे minute पे जो हमें B मिलता है, यहां से आप देख रहे हैं, पहले पे A, दूसरे पे B, लेकिन 6 minute पे आपको B करवा चुका होगा, जैसे 7 minute आएगा, जैसे आपका 7 minute आएगा, आपको A की बारी हो जाएगी, कहने का मतलब आपको A की बारी होगा, आपको A की बारी आती है, इवेन वाले नमबर पे B की बारी आती है, तो इस तरीके से अब 7 जो आड नमबर है, तो एक ही बारी आई, हमें 3 unit काम करवाना है, हमें efficiency हमारी 7 है, तो 7 efficiency से 3 unit काम कराएंगे, 7 बटा 3, अब इतने minute में ये इसको क्या करेगा, भर देगा, टोटल टाइम की अगर बात करें, तो यहां से आप देख रहे होंगे, 6 minute आपको यहां से मिला, ये 6 minute और ये 3 बटा 7 minute यहां से मिला, चुर्तल टाइम आप क्लिक सकते हैं, 6 सही या 6 प्लस 7 बटा 3, उसके बाद आप कह सकते 6 सही 3 बटा 7 मिनट में ये पूरी तरीके से टंकी को भर देगा, पूरी तरीके से टंकी भर दे दोस्तों अगर प्रॉब्लम हो, आप हमें कमेंट कर सकते हैं, मैं प्रयास करता हूँ, आपको उपन करके हर चीज को बताओं, हर चीज को क्लियर कर दो, इस तरीके से मैं आपको अपने हिसाब से मैं हर पॉइंट को क्लियर कर दा हूँ, अगर आपको इतने पर भी प्रॉब प्रॉब्लम हो तो आप कमेंट करिए बताइए हमें इस पॉइंट पर प्रॉब्लम हो रही हम उसको और जो है सिंप्लिफाई करेंगे और अच्छे तरीके से आपको इस प्लेंड करके बताएंगे दोस्तों मेरा अगला कुश्चन है कुश्चन नमबर 13 आप देख रहे होंग इस रूख यह कुश्चन थोड़ा बड़ा जरूर है लेकिन ये बहुत आसान है ये बस समझने की बात है आप अगर कुश्चन को बात समझ लिए तो आंसर आप करने बहुत आसानी होगी ये लिखा है किसी हाउस को किसी हाउस में तीन नल एक हाउस का मतलब टंकी समझे है 3 लगे हुए, 3 टोटी, 3 ल, 3 टैप कुछ भी कहे तो आप समझचिए कि यहां टाइब न की बात में आपको टोटी से ृलेटेट बाते होंगी, कोई भर रहा है, कोई खाली कर रहा है, जो है, 3 टैप है, 2 टैप है, इस तरीके से आपको question में आपको words मिलें, सुनने को मिलेंग अलग अलग भर सकते हैं पहले नल С को को खोल दिया जाता है उसके पंच मिनट बाद B को कुल दिया जाता है पूरह 9 मिनट बाद नलसी को नल A को खोल दिया जाता है बताएं हुझ पुर्ष तक कितने मिनट में भरेगा जी दोस्तो आपको यहाँ फिर से समय पोफा कि कितने मिनट में होल भरेगा question में थोड़ा सा condition क्या है दो तीन पॉंट पे condition दे रखा है a जो है 20 मिनट, p जो है 30 मिनट, c जो है 60 मिनट अगे लिखा है अलग अलग भर सकते है फिर कह रहा है कि πहले मिनट में c को पहले C से start करवा रहा है पहले C को खोल दिया जाता है उसके 5 मिनट बाद B को खोल दिया जाता है पुना 9 मिनट बाद A को खोल दिया जाता है बता होजपूर तक कितने मिनट में भरेगा जी हाँ दोस्तों अब यहाँ पे कुछ condition है उसको दिमाग में रखते हुए हम solve करेंगे और question के answer को देंगे अब यह भाग देखिए जैसा कि मैं पहले भी बता चुका हूँ A, B, C की जो है वो time period दे रखा है A जो है 20 मिनट में B जो है 30 मिनट में और C जो है 60 मिनट में भरेगा तो इनकी अलग-अलग efficiency क्या निकल के आई A 3, B 2 और A जो है A की efficiency से भरेंगे अब अगर यहाँ पे बात कह रहा है कि पहले C को बात किया C जो है खोल दिया जाता है उसके 5 मिनट बाद ही B की बारी आती है पुना 9 मिनट बाद C A की बारी आती है तो start हम C से ही करते है हमें total unit कितना मिला 60 60 यह मिला अब 60 unit का हमें जो है tank है उसको fulfill करवाना है ABC तीन टैब है बारी बारी से उनको start करना है पहले start हो रहा है C से C दोस्तों यहाँ पे आप देखिए C जो दे रखा है C की efficiency कितनी है 1 C एक efficiency से भरेगा कह रहा है पहले C को खोल दिया जाता है हमने start कर दिया C से C के just 5 मिनट बाद जो है B खोल दिया जाता है तो कहने का मतलब C अकेले 5 मिनट काम किया है उसके just बाद B include हो गया तो A के efficiency अगर 5 मिनट तक काम किया तो 5 मिनट जो है C भर दिया अब बात करते हैं 5 मिनट बाद 5 मिनट बाद B भी include हो गया B जैसे include हुआ B और C की efficiency मिलके 3 हो जाएगी अब 3 efficiency से ये कारी कितने मिनट तक करेंगे आगे इसमें question में दे रखा है पुना 9 मिनट बाद A को खोल दिया जाता है तो कहने का मतलब 5 मिनट बीद गया है 9 मिनट तो 4 मिनट ये एक साथ करेंगे जैसे 4 मिनट की ये 9 मिनट हुआ A भी आके उसमे include हो जाएग तो ये 3 efficiency से 4 मिनट काम करेंगे तो कहने का मतलब 12 unit ये भी भर दिये कौन B और C अब B और C मिलके 12 unit भर दिये अगर इन 9 मिनट में बात करें ये 5 मिनट और ये 4 मिनट ये 9 मिनट में 9 मिनट में कितने unit जल को भर दिये तो यहां से आप ये 5 और ये 12 आप चोड़ेंगे तो 17 यहां से मिलेगा और यहां से 5 और 4 चोड़ेंगे तो 9 मिले तो 9 मिनट में कहें तो 9 मिनट में यह 17 यूनिट वाटर को भर देंगे इस टंकी के 9 मिनट में आपको टंकी के इतने मिनट 17 यूनिट वाटर को भर दी अब सेस हमें मिलता क्या है सेस यहां से हम देख सकते हैं 60 माइनस 60 माइनस 17 करेंगे 43 हमें मिला 43 यूनिट अभी ह बात हो गई अब यहां एभी इंकल्यूड हो गया है क्योंकि नौ मिनट बाद आगया अब तीनों अगर मिल जाएंगे इनकी फीसियंसी का क्या हो जाएगे तीन प्लस दो प्लस एक तो तीन दो पांच एक छे छे फीसियंसी से अब काम करेंगे हमें भरवाना कितना है 43 43 युन यहां से समझ सकतें 7 इक बटा 6 इनकी जो है तीनों के द्वारा भरने में लगा समय और यहां से आप यह देख पा रहे होंगे तो टोटल टाइम कि अगर हम बात करें तो 9 मिनट यहांसे मिला है हमें और यह साथ सही एक बटा 7 इक बटा 6 तो यहां से हम इसको आइड कर दें तो यहां से दोस्तों आप इसके अंसर को दे पाएंगे कि यहां पे अगर मिनट में बात है तो यह इतने मिनट लगाएंगे फूरी तरीके से भर देगा यहां पे दोस्तों बस इस कंडिशन को आपको दिमार्ण करकर हैं अगर कंडिशन आप दिमार्ण कुष्क्ष्चम है आप आंसर में आपको कुडेने में सब्सक्राइ деле को देनेंएyon कोई प्रोब्लम नहीं होगी बस क्वेश्चन क्या कर रहा है क् मेरे चैनल पर रहे हैं तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए इसे लाइक को प्रेस कर दीजिए वीडियो ज्यादा से ज्यादा से ज्यादा सेर करिए दोस्तो अगर आपको वीडियो में कहीं प्राबलम हो तो आप हमें कमेंट बाक्स में बता सकते हैं और मेरे कमेंट बाक्स में कमेंट करके बताईए और अगर आपको कोई और क्वेश्चन में प्रॉब्लम हो रहे तो आप कमेंट बाक्स में सेर कर सकते हैं उसका अंसर हम से जान सकते हैं पूछ सकते हैं और दोस्तों यह मान के चलिए अगर आप इस तरीके के क्वेश्चन के अंसर दे पा रहे हैं तो exam में आप पूरी तरीके से जितने भी question आएंगे उसको आप आसानी से कर पाएंगे यहां दोस्तो इस से tough question exam में नहीं आता यही question का criteria है यही question का label है और यही तक रखेगा जिसके practice जितनी अच्छी उसका उतना smart answer जिसका जितना smart answer उसका उतना best score जिसका जितना best score उसका उतना best selection उसके chances ज्यादा है selection होने के गलती अगर आप करेंगे तो आप मान के चलिए उसका खामयाजा खुद से बुकतेंगे अगर आप practice नहीं करके जाएंगे तो आप प्राबलम होगी आप फी problem face करेंगे उसमें कोई दूसरा भागीदार नहीं करेंगा तो इस तरीके से यह मेरा request है humble request है सुझाओ है आप से बिनम निवेदन है कि आप जो है इस साम में जाएं तो अपने को well prepared करके जाएंगे आपका time last होगा और कोई मतलब नहीं निकलेगा तो मिला जुला कि आप ज्यादा से ज्यादा में नहत करिए और आपको अगर प्राब्लम होती है तो आप कमेल बाक्स में हमें प्राब्लम सेर करिए मिलते हैं अपने नेस्ट वीडियो में नए अनर्जी के साथ थैंक यू दोस्तों थैंक यू